नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंग के साथ दोस्तो पिछले एपिसोड में हमने आप से कहा था कि परवेज पटेल और पपु जिसने ना जाने कई लोगों को अपने ठगी का शिकार बनाया इस एपिसोड में हम उसके कुछ एजेंट के साथ कुछ एहम खुलासे करने वाले थे लेकिन उससे पहले हमारे हाथ एक ऐसी कॉल रिकॉर्डिंग लगी है जो परवेज पटेल के करीबी इर्शाद की बताई जा रही है इर्शाद किसी व्यक्ति से बात कर रहा है यह छोटी सी कॉल रिकॉर्डिंग है लेकिन काफी कुछ बया करती है पहले आप उसे जरूर सब्सक्राइब अब यह अपने काम की सिलसिले में आया था ना मैं मिलने के लाप से मिलने का पर आया थे आफिस में अपने अच्छा कोन से काम अपने काम वह दूसरा सेकेंड वाला तो किके ना रहा है ना मैं क्या बले आय रहो लोगी कापर रही नहीं मैं अभी तो बाहर हो मुझे बस थोड़ा सा चीजे कनफर्म करना था इसले मैं आपको फोन किया था अभी काम शुरू है कि बंद कर दिया इसा ना ना काम दू शुरू है शुरू है ना अभी रेशो पकरे क्या दे रहेते हम अपन वहा रेशो सु पूरा ने पचास पे करेदेग् न था बबले देन ना नयक उझता आप अभी द्सॉरु मिलता है ना मिलता है तो अगर कल आया अगर बंदा तो तुरंथ हो जाएंगा क्या ओन टेबल पर परटी तो इधर की छे अपने नागपूर के पास की साउनेर साइड में परटी से मिलना पड़ेगा ना पर बाई डारेक को इसा माल नहीं देखे ना पर अच्छा पहले मिटिंग करो पहले कालियाद लेगा उनको पूछ रहे हैं वह मिटिंग अगर सब करा दूँगा मैं ले दोस्तों इससे पहले राजिक कुरेशी महाठग की सारी कहानी BCN ने आप तक प्रतेक्ष रूप से सच लेकर आया था और अब परवेश पटेल परवेश पटेल से जुड़े हर मामले की सच्चाई एक-एक सच्चाई हम आप तक लेकर आएंगे आप हमारे साथ बने रहें अगले एपिसोड में परवेश पटेल किस तरीके से काम करता था कुछ एहम खुला से कुछ एहम राज और उनके एज़ेंड कौन-कौन थे और हर एक एज़ेंड की एक-एक जानकारी BCN आप तक लेकर आएगा हमारे साथ बने रहें देखते रहे सिर्फ NBC News पे जहिंड